हेलो दोस्तों, बाइसेल सिग्नल सॉप्ट्योर में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं आज हम एनालिसिस करते हैं बैंक अप बरोडा का हमारे सॉप्ट्योर में आपने देखा होगा कि हम कंफॉर्म सिग्नल के अंदर ही काम करवाते हैं अगर confirm सिगनल है तो काम करिए अगर unconform है तो काम मत करिए तो किसे पता चलता है कि कौन सा सिगनल confirm है और कौन सा गलत है तो पहला ये sell signal आया है 12 डिसेम्बर 2017 को sell signal के पहले उसने नीचे की तरफ blue का ट्रेंगल लगाया इसका मतलब यह कि ये sell confirm है और buy signal के पहले उसने उपर की तरफ blue का ट्रेंगल लगाया, इसका मतलब यह है कि buy signal confirm है, अब इस buy में से यहां आपका exit बनेगा, यह buy confirm बन गया, अगले दिन market खतम हो गई, तो यहां से आप काम ने कर से, 4 December से हम 20 दिन का performance चेक करते हैं, दोनो signal confirm है, अब यह sell signal गलत है, क्यों गलत है क्योंकि sell के आगे नीचे की तरफ arrow नहीं बना हुआ है, जिसे कि यहां sell के पहले नीचे की तरफ arrow बनाता, वेसे यहां नहीं बना है, तो मतलब कि यह sell signal गलत है, इसमें आप काम नहीं कर सकते, अगर करना है, तो यहां से एक लोट में करें, क्योंकि यह बाद में confirmation ब बाद में आया Sell Signal, तो यह Sell भी confirm बन गया क्योंकि अच्छी के पहले उसने नीचे की तरफ ब्लु का ट्रेंगल लगा दिया, Sell confirm बन गया ट्रेंगल मिला मतलब कि आपको पोजिशन इस बाई में से एकजिट कर देना है बाद में आया सेल सिगनल तो इस सेल सिगनल कंफर मपन गया क्योंकि सेल के पहले नीचे की तरफ ब्लू का ट्रेंगल बना हुआ है मार्केट में काफी नीचे आया आज मार्केट ओपन हुआ बाद में फिर से अगें उसने नीचे की तरफ एरो डाला मतलब कि आपको पोजिशन कंटिन्यू गोल्ड करनी है अभी मार्केट में मार्केट चल रहा है 167,90 पेशा 20 डिसेमबर चल रहा है ऐसी तरह आपको कोई भी दूसरी स्क्रिट का अगर डेमो दिखना है तो आप हमें कॉल करिए हम आपको लाइव डेमो दिखा देगे टीमवीवर डाउनलोड करके हमें कॉल करिए हम आपको लाइव डेमो दिखा देगे ठैंक्यू फॉर वाचिंग जोस्टो